हेलो दोस्तों, वेलकम टू द चैनल। जैसे आपको पता है कि हम Mechanical properties of fluids पे डिस्कशन कर रहे हैं और Mechanical properties of fluids के डिस्कशन में हमने एक टॉपिक खत्म कर लिया था जिसका नाम था हाइड्रोस्टैटिक्स। पिछली बार जब हमने हाइड्रोस्टैटिक्स के बारे में पढ़ा था, देखिए स्टैटिक था, उसमें हमने क्या डिस्कशन किया था, about surface tension, about pressure, इन दो चीजों के बारे में हमने डिस्कशन किया था। लेकिन वहां पे कहीं पे भी हमने ऐसा डिस्कशन नहीं किया था कि जिसमें हमारा जो fluid है, यानी liquid भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है, वो क्या नहीं हो रहा था, Flow नहीं हो रहा था। यानी आपको अगर याद है तो हम सब डायग्राम्स में एक बीकर ड्रॉ करते थे, उस बीकर के आइदर सरफेस के बारे में डिस्कशन होता था, either that below that surface discussion होता था, लेकिन कहीं पे भी fluid हमारा क्या नहीं हो रहा था, Flow नहीं हो रहा था। तो दोस्तों आज हम दूसरा टॉपिक जो हमारे सिलेबस में है और बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जिसे कहा जाता है fluids इन मोशन। कि अब हमारे पास क्या हो जाएगा, हमारे fluids क्या करने लगेंगे, मोशन में आने लगेंगे। यानी जैसे कोई नदी बहती है, नदी बहती है, पाइप में से पानी आता है, हमारे गैस के, गैस के वहां पे, हमारे यहां घर पे जो कुकिंग गैस है वो सिलेंडर से भी क्या आ रहा है, वहां पर तक आ रहा है, that is also motion in fluid. तो इन सब के बारे में, और फिर Flow किस टाइप का होता है कि पानी अगर बह रहा है, देखिए बहुत बार ऐसा लगता है कि पानी ऊपर से बहुत शांत बह रहा है, लेकिन नीचे बहुत हलचल हो रही होती है। कभी-कभी ऐसा लगता है कि फ्लड आता है और फ्लड में हमें समझ में आता है कि ये पानी तो डायरेक्शन वाइज किधर के किधर जा रहा है, लेकिन पूरे Flow की डायरेक्शन एक ही होती है। तो ऐसे फ्लोज को आइदर कहा जाता है streamline flow और कहा जाता है turbulent flow. अब कौन सा Flow कौन सा है ये हम इस लेक्चर में आगे बढ़ेंगे। और critical velocity, critical velocity तो ग्रेविटेशन का पार्ट है, यहां पे कैसे आ गया वो भी हम इसे यहां पे डिस्कशन करेंगे कि critical velocity क्या है, और उससे एक कांस्टेंट निकाल के आज रुकेंगे और उस कांस्टेंट का नाम होता है Reynolds number. तो आज का हमारा ये टॉपिक इतना है कि जिसमें हम fluids इन मोशन के बारे में डिस्कशन, डिस्कशन कर रहे हैं। ये हमारा टॉपिक है fluids इन मोशन, और हमें बेसिकली आज दो फ्लोज के बारे में डिस्कस करना है कि what is streamline flow and what is turbulent flow, और critical velocity and Reynolds number, ये उसके साथ के ही टॉपिक्स हमारे आगे रहेंगे। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और पहला टॉपिक हमारा स्टार्ट करते हैं जो, जो हमारा है definition, and that definition can be considered to be hydrodynamics. तो Hydrodynamics किसे कहा जाता है? It is a branch of physics which deals with properties of fluids which are in motion. It is called as hydrodynamics. अब मैंने क्या करके रखा है, यहां पे एक पाइप निकाल के रखा है दोस्तों। देखिए कि समझ लीजिए यहां से हम कोई Flow को डिस्कशन, डिस्कशन में अगर लेंगे तो हमें उसका Flow का डायरेक्शन पता होना चाहिए। तो हम ऐसा कंसीडर करते हैं कि यहां से समझ लीजिए वाटर इस डायरेक्शन में क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है। तो this is the direction of water which is flowing. अब physics क्या कहेगा, तो इसे कहा जाता है फ्लो ट्यूब। ये जो ट्यूब है जिसमें से वाटर और fluid क्या होता है, फ्लो होता है, तो उसे कहा जाता है फ्लो ट्यूब। एंड पढ़ने के लिए ये हो गया हमारा एरिया, एरिया ऑफ फ्लो कह सकते हैं। ये फ्लो ट्यूब हो गई रेड कलर की, और ये क्या हो गया हमारा एरिया ऑफ फ्लो। और अब streamline flow और turbulent flow जहां से डिस्टिंग्विश होगी, नहीं, जैसे समझ लीजिए ये, ये नदी का बेस है और इसके ऊपर ये बहुत बड़े डायरेक्शन में क्या फ्लो हो रही है, नदी फ्लो हो रही है इन ब्लू कलर्स। अब ब्लू कलर्स में मैंने क्या निकाल लिए हैं, ये लाइंस निकाल ली है। ये लाइंस ही आखिर में डिस्कस फाइनलाइज करेंगे कि फ्लो हमारा streamline होता है कि टर्बुलेंट होता है। तो इन लाइंस को, इनकी डायरेक्शन एक होती है कि अलग होती है। देखो रिवर की डायरेक्शन अलग हो सकती है और अंदर के ये जो कहा जाता है इन्हें फ्लो लाइंस कहा जाता है। यानी ये जो ब्लू कलर की है, this line, this line, these lines are considered to be flow lines. और इन फ्लो लाइंस के डायरेक्शन के ऊपर हमारा फ्लो streamline है कि फ्लो कैसा है, टर्बुलेंट है, वो हम समझ सकते हैं। देखिए मैं आपको एक बार समझाता हूं। बहुत बार क्या होता है, कोई नदी है जो बहुत शांति से बहती है, यानी जिसके सब पार्टिकल्स एक ही डायरेक्शन में फ्लो हो रहे हैं, और कोई नदी होती है कि जो बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड फ्लो रहता है, बहुत ज्यादा स्ट्रेंज फ्लो रहता है, बहुत ज्यादा जिसको कह, कह सकते हैं हम कि बहुत ज्यादा उछल कूद करके फ्लो होती है। यानी क्या, इसके अंदर बहुत सारे पार्टिकल्स हैं जिनकी फ्लड देखिए, फ्लड देखिए, अगर हमें फ्लड के बारे में समझना है तो फ्लड के अंदर क्या होता है, particles are moving in random direction, particles are moving in random, पर फिर भी जो रिवर का फ्लो है वो ब्रेक नहीं हो रहा है। वो कभी अगर वो समझ लीजिए हमारे लिए कि नॉर्थ टू साउथ फ्लो हो रही है तो वो नॉर्थ टू साउथ ही फ्लो हो रही है, लेकिन particles of the particles of the river और हम इसे क्या, क्या क्या कहेंगे, फ्लो लाइंस कहेंगे। तो flow lines of the river are in random motion. मैं इसलिए थोड़ा सा इस यहां पे टाइम ले रहा हूं कि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। streamline flow में सबकी डायरेक्शन कैसी रहेगी, सेम रहेगी। turbulent flow यानी जिसमें बहुत ज्यादा अंदर हलचल मची होती है, लेकिन डायरेक्शन ऑफ करंट क्या रहता है, सेम। करंट यानी रिवर करंट आ रहा है, तो रिवर करंट कैसा रहता है, सेम। तो कहां पे जाते हैं, पहले streamline flow को एक बार डिस्कस कर लेते हैं, बाद में किसको डिस्कस करेंगे, turbulent flow को डिस्कस करेंगे। दोनों का शॉर्ट नोट अलग अलग लिखेंगे, यानी बिल्कुल मिक्सचर नहीं होना है। आपका होमवर्क क्या है कि आप सब कुछ मुझे लिख के तो भेजेंगे और साथ ही साथ में टेक्स्ट बुक में से आप streamline flow and turbulent flow इन दोनों में का डिफरेंस भी मुझे लिख के भेजेंगे। जिनको व्हाट्सएप नंबर चाहिए वो कमेंट सेक्शन में पूछिए और हम इनको सेपरेटली डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले डिस्कस करते हैं किसे, streamline flow को। तो चलिए समझने की कोशिश करते हैं what is streamline flow और लैमिनार फ्लो। बेटा मैं डायग्राम से बताता हूं ताकि हम आगे बढ़ सकें। मैं हमेशा कहता हूं कि जो Flow सिर्फ ऊपर से नहीं लेकिन अंदर से भी शांत है, जो Flow अंदर से भी स्टेडी है, स्टेडी का मतलब पता है, स्टेडी यानी इक्वल, उस Flow को कहा जाता है streamline flow. नहीं, यानी देखिए, समझ लीजिए, this is the upper section of that particular river. कोई नदी की बात करते हैं, कोई नदी ऊपर से बहुत ही शांत दिखती है और ये उस नदी की क्या है, डायरेक्शन, और ये उस नदी का बेस है। और इस पोर्शन में ये जो वाटर मॉलिक्यूल्स है, ये जो पानी बह रहा है, ये जो fluid बह रहा है, इन सब के बारे में मैं ऐसा कह सकता हूं कि a steady flow in which adjacent layers of fluid move smoothly over each other. अब ये लेयर्स ऑफ fluids क्या होते हैं, यानी समझ लीजिए हमने क्या कर दिया, यहां पे ये बेस हो गया, इस बेस पे हमने कुछ लाइंस निकाल ली, ये हर एक लाइन, ये जो Flow लाइन है, इस Flow लाइन को कहा गया streamline. ये हमारी streamline हो गई। और इस streamline, इन दो stream लाइंस में, यानी स्ट्रीम यानी क्या रह गया, Flow हो गया, हो गया ना। तो दो stream लाइंस अगर एक दूसरे पे स्मूथली मूव करते हुए जा रही हैं, that particular flow it is called as streamline flow और also referred as laminar flow. अब इनमें होता क्या है, इनका Flow इतना स्मूथ होता है कि एक पर्टिकुलर वेलोसिटी तक, एक पर्टिकुलर वेलोसिटी तक ये कैसा रहता है, streamline रहता है। अब देखिए गड़बड़ कब कहां पे हो जाती है, जब इस, इस नदी में बाढ़ आती है। बाढ़ आती है यानी क्या हो जाएगा, इस पूरे स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब करने के लिए एक बहुत फोर्सफुल Flow आएगा यहां से, यानी इसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। फिर ये वेलोसिटी क्या कर नहीं पाता, इनको सेटल नहीं कर पाते। और होता क्या है कि ये सब इसका स्टेडी स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा। लेकिन ये स्टेडी स्ट्रक्चर डिस्टर्ब होने से पहले, यानी मैं किसके बारे में बात कर रहा था, critical velocity जो हम आगे पढ़ने वाले हैं, critical velocity के पहले दैट Flow रिमेन्स सेम और स्मूथ। आ रहा समझ में? और ये जो यानी शांति से बहता रहेगा, एक नॉर्मल बहता पानी जिसे कह सकते हैं, that flow is considered to be streamline flow. इसके हमने क्या कर दिए है, चार पॉइंट्स लिखे हैं। देखिए कौन से पॉइंट्स है। सबसे पहला है a steady flow in which adjacent layers of fluid move smoothly over each other is called as streamline flow और also referred as laminar flow. क्यों लैमिनार Flow? क्योंकि ये प्लेन्स में डिवाइडेड स्ट्रक्चर होता है जिनको हम सेपरेटली लैमिनार स्ट्रक्चर में डिवाइड कर सकते हैं। दूसरा हम कह सकते हैं smooth flow of liquid with velocity less than a certain limiting value, यानी इसकी एक वेलोसिटी होती है जो हर एक fluid की अलग अलग होती है, लेकिन उसके नीचे वो fluid कैसा है, streamline है। उसके ऊपर अगर चला जाएगा तो streamline का कहां हो जाएगा, टर्बुलेंट, यानी इसमें भूचाल आ जाएगा, ये इसमें हड़कंप बन जाएगा यहां पे अंदर।
तो ये प्रॉब्लम हो जाएगा। तो इसे कहा जाता है critical velocity. लेकिन critical velocity के नीचे है streamline flow. Critical velocity के कैसे होता है? नीचे होता है, तो स्मूथ फ्लो कहा जाता है। और दूसरा, in the, in the streamline flow velocity of fluid at any given point is always constant. यानी क्या हो सकता है, देखिए हम यहाँ पे खड़े रह गए, हम तो खड़े नहीं रहेंगे अंदर fluids के, कंसिडर कर लिया, एक पॉइंट कंसिडर कर लिया। अब ये फ्लो चल रहा है, अब इस फ्लो में हम इस पॉइंट ए पे ये हमेशा कह सकते हैं कि पॉइंट ए पे वेलोसिटी कैसी रहेगी, हमेशा जीरो नहीं रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। जीरो नहीं, जीरो रहती तो वो हाइड्रोस्टैटिक हो जाता था। ये Hydrodynamics है, इसमें पानी क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है। तो पॉइंट ए पे वेलोसिटी हमेशा के लिए क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी। यानी हर एक पॉइंट क्या डिस्कस कर रहा है, हर एक पॉइंट आपको घुमा फिरा के एक ही बात बोल रहा है कि भाई फ्लो कैसा है, स्टेडी है, फ्लो स्टेडी है, फ्लो इजी है, फ्लो स्मूथ है। और इनमें ये जो स्ट्रीम लाइंस है ये भी कैसे है, पैरेलल है। यानी पैरेलल है यानी क्या कि कोई streamline एक दूसरे को क्रॉस ओवर नहीं कर रही है, एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर रही है, जिसकी वजह से हम फ्लो को ऐसा कह सके कि नॉन स्टेडी है। सब फ्लो कैसा है, प्रॉपरली स्टेडी फ्लो हम इसे कह सकते हैं। आ गया समझ में बेटा? ये कौन सा फ्लो हो गया हमारा, streamline flow. स्क्रीनशॉट ले लेना क्योंकि बाद में हम इसे लिखने वाले हैं, तो नहीं तो आप इसके सेकंड व्यूइंग में क्या कर सकते हैं, दिख सकते हैं। streamline flow समझ में आ गया कि जिसमें पूरा वाटर स्ट्रक्चर। अब एक बार मैं आपको फ्लो के बारे में बताता हूं कि लाइंस कैसे आ सकती हैं। देखिए अगर यहां पे हमारे पास, समझ लीजिए इस ग्लास में हमारे पास पानी भरा है। अब पानी अगर भरा है तो पानी के लेयर्स होंगे। लेयर्स क्यों हो सकते हैं? बेस पे एक अलग लेयर है, सरफेस पे एक अलग लेयर है, सेंटर पे एक अलग लेयर है। तो ये अलग अलग टाइप की क्या हो गई, स्ट्रीम लाइंस हो गई। और वैसे रिवर तो बहुत ही बड़ी हो जाती है, और अगर रिवर बहुत बड़ी है तो उसके भी क्या हो गए, स्ट्रीम लाइंस हो गए। अगर वो स्मूथली मूव कर रहा है, यानी देखिए जो नदी आपको ऊपर से ऐसे लगती है कि ये शांत है, उसके नीचे के लेयर्स भी क्या कर रहे हैं आपको पता होना चाहिए। बहुत बार हमारे गांव में मशहूर हो जाता है कि नदी डेंजरस है। नदी डेंजरस है यानी क्या है, ऊपर से दिखती है शांत, लेकिन अंदर से उसके फ्लो कैसे होते हैं, अलग अलग होते हैं। तो ये होगा streamline flow जो कैसा है, स्टेडी और स्मूथ फ्लो है। इसके बाद में अगर streamline flow की वेलोसिटी critical velocity से क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, तो ये पूरा streamline flow कन्वर्ट हो जाएगा turbulent flow में। यानी ये ऐसा नहीं रहेगा, स्टेडी बिल्कुल नहीं रहेगा। कैसा रहेगा तो वो देखते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं। तो देखते हैं एक बार turbulent flow क्या होता है। turbulent flow यानी streamline flow की अगर वेलोसिटी critical velocity से ऊपर हो जाए, यानी संभालने से ज्यादा ऊपर हो जाए, तो वो फ्लो कन्वर्ट हो जाता है बेटा कहां पे, turbulent flow में। दिखता कैसा है, turbulent flow अगर चलेगा तो यहां पे स्ट्रीम लाइंस यहां पे ऐसे घूम रही हैं, लेकिन नेट डायरेक्शन कहां पे है? फॉरवर्ड डायरेक्शन में है। लेकिन ये जो अंदर के Flow है, अंदर के streamline है, देखिए स्टेडी में कैसे चल रहा था, स्टेडी में सब कुछ एकदम ही स्टेडी चल रहा था। अब यहाँ पे कुछ भी स्टेडी नहीं है। यहाँ पे हम तो कह सकते हैं, आपने देखा है कि देखो हिंदी में भंवर कहते हैं, पानी में भंवर है। पानी में भंवर यानी ये वाटर पार्टिकल्स और fluid क्या परफॉर्म कर रहा है, रोटेशनल मोशन परफॉर्म कर रहा है, उसे एडी कहा जाता है इंग्लिश में, भंवर, मराठी में भोरा कहा जाता है। तो पानी में भंवर है यानी कौन सा Flow है, turbulent flow है। पानी में भंवर है इसलिए पानी तो उल्टी डायरेक्शन में तो नहीं बहने लगता, लेकिन वो Flow कैसा होता है, इरेगुलर एंड अनस्टेडी Flow. तो हम डिफाइन करते हैं turbulent flow को, the irregular and unsteady flow of fluid when its velocity increases beyond critical velocity. जब उसकी वेलोसिटी critical velocity से ज्यादा हो जाती है, यानी critical velocity क्या है, तो ऐसी velocity, the velocity where streamline flow converts into turbulent flow, ऐसी जो वेलोसिटी होती है उस वेलोसिटी को critical velocity, हम इसको अच्छे से लिखेंगे इसके बाद के टॉपिक में। तो the irregular flow and unsteady flow of fluid when its velocity increases beyond the critical velocity, it is called as turbulent flow. अब इस turbulent flow में होगा क्या, यहां पे कहीं पे भी वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं रहेगी बेटा, क्योंकि क्या हो रहा है, सब कुछ अंदर हड़कंप मचा है, अंदर सब पार्टिकल्स जो है वो एक दूसरे से अलग ही ट्रेवल कर रहे हैं, यानी पानी सरफेस के अंदर बहुत ही ज्यादा डिस्टर्ब है। तो उस Flow को कहा गया turbulent flow. The turbulent flow, in turbulent flow of flow, velocity of fluid at any point does not remain constant. In turbulent flow at some points the fluids may have rotational motion. कहीं कहीं रोटेशनल मोशन भी तैयार कर सकते हैं, which will give to rise to eddies. Whirlpool भी कहा जाता है, वर्लपूल कंपनी होती है ना हमारे पास वॉशिंग मशीन की, कि जो घुमाती है, यानी घुमाना यानी क्या, एडी करंट तैयार करना, रोटेशनल स्ट्रक्चर वहां पे तैयार हो जाता है, फिर भी वाटर का डायरेक्शन कैसा है, same. A flow tube loses its order and particles move in random direction. देखिए ये सब अंदर चल रहा है सरफेस के नीचे, पार्टिकल्स रैंडम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, पार्टिकल्स इधर उधर जा रहे हैं, फिर भी Flow कैसा है, सेम है, है? तो ये सरफेस के नीचे जो Flow के बारे में डिस्कशन है ये हम कर रहे हैं यहाँ पे इन टर्म्स ऑफ कैसा Flow, turbulent flow. अब streamline flow कन्वर्ट हो सकता है कहां पे, turbulent flow में, और टर्ब लेकिन turbulent flow फिर से streamline में कन्वर्ट होने के लिए बहुत ज्यादा कंडीशंस रहेंगी, हैं, तो इसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। लेकिन पहले Flow समझ में आ रहा है दो क्या है, इन दोनों का डिफरेंस लिख सकोगे आप कि कैसा, एक एक streamline flow, एक turbulent flow. चार चार पॉइंट तो हमने निकाल के दिए, डायग्राम एक पांचवा पॉइंट हो रहा है। तो हम अगर एग्जाम सेट करेंगे तो ये difference between streamline flow and turbulent flow तो आएगा ही आएगा।
है कि नहीं? तो समझ में आ गया इसको। तो इसको एक बार critical velocity के नजरिए से देखने की कोशिश करते हैं। critical velocity क्या है और critical velocity हम कैसे लिख सकते हैं, और critical velocity, velocity से फिर हमें एक कांस्टेंट भी मिल जाएगा जिस कांस्टेंट को कहा जाता है Reynolds number. इन दोनों नंबर को एक बार देख लेते हैं। हम streamline flow को देख लिए, turbulent flow को देख लिए, अब किसको देख लेते हैं? Critical velocity and Reynolds number. तो चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, आ गया समझ में? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए आखिरी दो टॉपिक्स को हम डिस्कस कर लेते हैं। एक है critical velocity, एक है Reynolds number. अब critical velocity दिया किसने? एक ऑसबोर्न रेनॉल्ड करके एक महाशय थे, जिन्होंने क्या किया, ये साइंटिस्ट का नाम है ऑसबोर्न रेनॉल्ड। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने streamline flow को और turbulent flow को ध्यान से देखा और देखा कि एक पर्टिकुलर वेलोसिटी मिलती है जिसके ऊपर हर streamline flow क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है किसमें, turbulent flow में। तो उस वेलोसिटी को उन्होंने नाम दे दिया critical velocity कि the velocity of fluid beyond which a streamline flow becomes a turbulent flow, it is known as critical velocity of that fluid. अब critical velocity का फॉर्मूला निकालने के लिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने विस्कोसिटी नाम की एक टर्म भी पढ़ी, विस्कोसिटी को कंसिडरेशन में लिया, इन्होंने खुद का कांस्टेंट भी डेवलप कर लिया जिसे Reynolds number कहा जाता है, और डेंसिटी ऑफ fluids पे भी डिपेंडेंट है, ट्यूब कितनी बड़ी है उस पे भी डिपेंडेंट है, ये सब चीजें उन्होंने, यानी समझ लीजिए उन्होंने कह दिया कि ये अगर ट्यूब है इसका फ्लो, इसकी critical velocity, और ये अगर बड़ी ट्यूब है इसकी critical velocity. अब इनका कहना था कि critical velocity is inversely proportional to diameter of tube, यानी जितनी छोटी ट्यूब उतनी critical velocity कैसी रहेगी, ज्यादा रहेगी, और जितनी बड़ी ट्यूब उतनी critical velocity कैसी रहेगी, कम रहेगी। जितना liquid कैसा होगा, डेंस होगा, जिसकी डेंसिटी कैसी है, ज्यादा है, critical velocity कैसी है, कम है, जिसकी डेंसिटी कम है critical velocity कैसी है, ज्यादा है। तो इन्होंने ये सब कंसीडरेशन में लिया और एक फॉर्मूला बताया। हमें फॉर्मूला है दोस्तों पढ़ने के लिए, बाकी हमें critical velocity का ज्यादा पढ़ने के लिए नहीं है। और फॉर्मूला क्या है पढ़ने का, that the velocity of fluid beyond which a streamline flow becomes a turbulent flow, it is called as critical velocity and it is given by VC is equals to R N eta. ये जो एन, ये कैपिटल, ये जो बड़ा दिख रहा है ना एन आपको, ये एन नहीं है, ईटा है, ये कांस्टेंट है, R N eta upon rho into D. यानी आर एन कौन सा नंबर हो गया, Reynolds number, ईटा यानी कौन सा कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी आ गया, rho density of fluid, D is diameter. Viscosity के बारे में अगला लेक्चर पूरा हम चीर फाड़ के रखने वाले हैं विस्कोसिटी को, खत्म कर देंगे विस्कोसिटी का ये पूरा चैप्टर तो अगले लेक्चर में। लेकिन अभी बस हमें क्या ध्यान में रखना है, eta is considered to be coefficient of viscosity, rho is density of fluid and D is considered to be diameter of tube. अब यहां से हमें एग्जाम में क्या आ सकता है, write a short note on critical velocity, तो हम इतना ही लिखेंगे क्या? नहीं लिखेंगे। हम इसके बाद में एक और पॉइंट लिखेंगे छोटा सा, जो कहां पे डिस्कस करेगा, Reynolds number पे। लेकिन हमें critical velocity का यह फॉर्मूला तो क्या करना पड़ेगा, याद तो करना ही पड़ेगा। एक आर्टिकल छोटा सा बनाएंगे किस पे, Reynolds number पे, यानी लिखने के लिए। Reynolds number तो यहां पे बन ही गया, ये रो डी कहां पे जाएगी मल्टीप्लीकेशन में, ईटा कहां पे जाएगा डिनोमिनेटर में, ये तो चीज हो गई। लेकिन उसे लिखेंगे कैसे, जरा स्टाइल में लिखेंगे अच्छे से तो समझ में आ जाएगा। critical velocity आ गई समझ में, फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, Reynolds number के बारे में लिखते हैं। देखिए Reynolds number के बारे में लिखते हैं, मैंने ये जगह क्यों छोड़ी है, बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू की टर्म यहां पे हम लिखने वाले हैं, तो एक बार इसे पढ़ लेते हैं। Reynolds number is given, given from the formula for critical velocity as VC is equals to R N eta upon rho into D. Therefore Reynolds number is given as, उसका फॉर्मूला बन सकता है, ये दो मल्टीप्लीकेशन के लिए चले जाएंगे और फॉर्मूला क्या बनेगा, VC rho D upon eta. सब टर्म एक बार फिर इसे लिख लिया कि वीसी कौन सी है, critical velocity, रो कैसा है, density, D is diameter of tube, eta is coefficient of viscosity. हमने क्या कर लिया, फॉर्मूला बनाया Reynolds number का। अब Reynolds number के बारे में हमें जो पता है उसके बारे में लिखने की हम क्या करते हैं, कोशिश करते हैं कि Reynolds number का यह फॉर्मूला तो बन गया, ये तो कांस्टेंट है, इसका तो फॉर्मूला बन गया, तो हम ये यहां पे क्या लिख सकते हैं, it has no unit, no unit and no dimension. It has no unit and no dimension, ये भी चीज हम लिख सकते हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज लिखेंगे हम कि Reynolds number की वैल्यू कैसे डिस्कस होती है। देखिए, if Reynolds number has value, has value less than, एक नंबर बनेगा लेस देन कितना, 1000, लेस देन यानी क्या लिख सकते हैं, R N is less than कैसा है, 1000 है, 1000 से कैसा है, उसकी वैल्यू कैसी है, 1000, 1000 से कैसी है, कम है, तो हमारा जो फ्लो है वो कैसा है, streamline और लैमिनार फ्लो। streamline और कैसा फ्लो है, लैमिनार है। अगर Reynolds number, fluid के Reynolds number की वैल्यू कितनी है, 1000 से कैसी है, कम है, तो हम क्या कह सकते हैं कि ये फ्लो कैसा है हमारा, लैमिनार है। दूसरी बात, 1000 के ऊपर की बात नहीं कर रहा हूं अभी मैं, अब मैं क्या बात कर रहा हूं, if Reynolds number has value more than 2000, कितना, 2000, यानी Reynolds number की वैल्यू मोर देन 2000 है, तो ये जो फ्लो बनेगा वो, वो फ्लो कंपल्सरीली कंफर्म कौन सा होगा, कैसा फ्लो बनेगा हमारा? Turbulent flow ही बनेगा। यानी एक streamline flow बन गया, एक कैसा बन गया? Turbulent flow बन गया। अब हजार और दो हजार के बीच में क्या हो रहा है? If R N has value between one thousand to two thousand, आ गया समझ में? यानी हम क्या कर रहे हैं, बिटवीन वन थाउजेंड टू टू थाउजेंड। तो यहां पे हो क्या रहा है, देन हम कह सकते हैं then flow is changing from streamline to to turbulent. यानी इसके बीच में फ्लो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। Streamline flow टू क्या हो गया, turbulent flow. इनके बीच में हम बीच में फंसे रहते हैं जब हजार, अब हजार के नीचे रहेगी वैल्यू तो कौन सा फ्लो है, एक इजी बात कहेंगे, हजार के नीचे रहेगी तो कैसा फ्लो है, streamline है, लैमिनार है। दो हजार के ऊपर रहेगी तो फ्लो कंफर्म कौन सा है हमारा, turbulent flow है। और हजार और दो हजार के बीच में अगर रहेगी तो फ्लो कैसा है हमारा, streamline से कन्वर्ट होके कहां पे घुस रहा है, turbulent में जा रहा है। आ गया समझ में? यानी सब खेल किसका है, Reynolds number का है। इसके आगे के लेक्चर में हम इसको क्या करेंगे, और ज्यादा एक्सप्लोर करेंगे और इजीली हो जाएगा कल के लेक्चर में। आ रहा है आपको बेटा समझ में? सब मुझे लिख के भेजिए, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, पढ़ते रहिए, मैं भी क्या करूंगा, पढ़ाते रहूंगा। थैंक यू दोस्तों।